हेलो डियर पैरेंट्स वेलकम टू बेबी फ्राइवर्स यह आज मैं आपके लिए लेकर आयो एक बीबी के लिए ऐसा हेल्दी फूड जो बहुत ही क्विक बन जाता है और बहुत ही हल्दी वेट गेनिंग बेबी फूड है यह बेट गेनिंग रेस्पी है आप इसे जरूर र बेट गेन करते हैं साथी में मिनरास प्रोटीन्स होता है फाइबर होता है कार्बोहाइड दूड होता है जो बेबी के वेट में और ब्रेन डबलप्मेंट में काफी मदद करता है यह बहुत ही हैल्दी और एस्पी है और कुईक बन के तयार हो जाती है तो चलिए पाइरूस कर लेंगे लगातर चलाते हुए बहुत साथा नहीं करना है थोड़ी दिर करना है अब हम इसमें डालेंगे एक कब बॉयल मिल्क तो यहां मैंने काव मिल्क लिया है और इसे हम मिल्क के साथ अच्छे से पकने देंगे जब तक यह सौफ्ट नहीं हो जाते है और उसमें मिल्क कर देंगे और अच्छा से गाड़ा भी हो गया है तो अब हम एक लेंगे बनाना बनाने को हम कट करेंगे हाफ बनाना हम यूज करेंगे सबसे पहले हम इसे कट कर के इसका जिल का अलग कर देंगे बनाना बेबी के वेट में बह oyster करता है बेबी का वेट केंट यह तो आप सभी को पता है तो आप इस recipe को ट्राय करेंगे तो बेबी का weight बहुत जल्दी गेन होगा तो बनाना का हमें चिलका लग कर दिया और छोटे-छोटे pieces में हम इसे cut कर लेंगे आप ये बनाना हम इसमें add कर देंगे और अच्छे से mix करेंगे बनानों को अच्छे से mash कर लेंगे बनाना अच्छे से इसमें पक जाए सॉफ्ट हो जाए तब तक हम इसे लगाता चलादूए पकाना है और यह देखिया अच्छे से मिक्स हो गया है यह पक गया है पूरी तर से गाड़ा भी हो गया है अब हम इसमें डालेंगे आदी चम्मत जैगरी पाउडर जैगरी पौअडर टालने के बाद अम इससे नहीं पकाना है ज़ादा बस जैगरी पौउडर को हम मिक्स करेंगे औहर गैस की फ्लेम को बन कर देंगे तो अब यह बेबीका फूड बन गया है बिल्कुल रेडी है तो आप हम इसे उतार लेते हैं गैसे और इसे हम सर्फ कर लेंगे तो यह हमने सर्विंग बोल ले लिया है और इसमें हम निकाल लेंगे सर्विंग डॉल में बहुत ही कुई रेस्पी है छेट पट से बनके तयार हो जाती है यह बहुत साथा बेबी के लि जैसे यह थोड़ा से ठंडा हो जाता है तो फिर हम बेबी को इसे खिला सकते हैं तो फिर हम आपसे मिलते हैं नेक्स टाइम इसी तरह की वीडियो आपके साथ शेयर करते रहेंगे उसके लिए आप चैनल को सब्सक्काइब करना बिल्कुल मत भूलना और बैल आइकन को भी जर से पहले पहुंचेगी और अगर आपको वीडियो अच्छा लगाओ तो कमेंट करके जरूर बतायाना मिलते हैं नेक्स टाइम टेक क्यार बाइबाई